मुंबई के शिवाजी नगर इलाके में एक ही परिवार के चार लोगों की लाश मिली है, जिससे इलाके में हड़कंप मच गया है। पुलिस ने शवों को अस्पताल रवाना कर उनका पी एम शुरू करवा दिया है। पुलिस की माने तो यह हत्या है या आत्महत्या, इसकी तफ्तीश की जा रही है। इसके अलावा पी एम रिपोर्ट का भी इंतजार किया जा रहा है। उधर सी एम शिंदे जल्द ही नासिक जाने वाले हैं। इसके लिए शहर भर में उनके पोस्टर लगाए गए, लेकिन कुछ शरारती तत्वों ने उनके पोस्टर फाड़ दिए। इसके बाद शहर में तनाव पैदा हो गया है। अमरावती सांसद नवनीत राणा को एक खत मिला है, जिसमें उन्हें जान से मारने की धमकी मिली। जिसने खत भेजा उसकी माने तो राणा की हत्या के लिए भाड़े के हत्यारे राजस्थान से रवाना हो गए हैं। शिवसेना की पहली सरकार में मुख्यमंत्री रहे मनोहर जोशी से मिलने के लिए सी एम एकनाथ शिंदे उनके निवास पर पहुंचे। इस दौरान उन्होंने तत्कालीन उद्योग मंत्री रहे डाके से भी मुलाकात की। शिंदे की इस मुलाकात को उनकी पार्टी पर कब्जे की मजबूती के तौर पर देखा जा रहा है। मुंबई के शिवाजी नगर इलाके में एक ही परिवार के चार लोगों के शव मिलने से इलाके में हड़कंप मच गया। पुलिस ने चारों शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए चेंबूर के शताब्दी अस्पताल में भेज दिया है। पुलिस घटनास्थल पर सबूत जुटा रही है तथा आसपास पड़ोसी और रिश्तेदारों से पूछताछ भी की जा रही है। पुलिस ने कहा कि पी एम रिपोर्ट आने के बाद ही मौत की वजह का पता लगेगा। अभी कुछ भी कह पाना मुश्किल होगा। बता दें, मरने वालों में महिला पुरुष के अलावा दो बच्चे शामिल हैं। महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे की बगावत से शुरू हुआ सियासी संग्राम खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। ताजा मामला नासिक शहर से जुड़ा है, जहाँ शिंदे के स्वागत में लगाए गए पोस्टरों को कुछ असामाजिक तत्वों ने फाड़ दिया। इसके बाद शिंदे के समर्थकों ने नाराजगी जताई। बता दें, हाईकमान से हरी झंडी मिलते ही महाराष्ट्र मंत्रिमंडल के जल्दी विस्तार की उम्मीद है। महाराष्ट्र से अमरावती सांसद नवनीत राणा को मिले एक पत्र ने उनकी नींद उड़ाकर रख दी। यह पत्र उनके शुभचिंतक ने लिखकर राणा को आगाह। पत्र में लिखा कि मैडम, आपकी जान को खतरा है। कुछ लोग राजस्थान से अमरावती आपको मारने के लिए आए हैं। मैं अल्लाह से आपके लिए प्रार्थना करता हूं कि आपको कुछ ना हो। इस तरह की बात पत्र में लिखी है। सांसद ने इसकी शिकायत थाने में की। बता दें, हनुमान चालीसा मुद्दे से सांसद नवनीत राणा और विधायक रवि राणा सुर्खियों में आए थे। इसके बाद राणा ने उमेश कोहले हत्याकांड को जोर शोर से उठाया था, जिसके कारण उन्हें जान से मारने की धमकी मिली थी। शिवसेना से ठाकरे परिवार को अलग थलग करने की नीति और मिशन को कामयाब करने के लिए सी एम एकनाथ शिंदे ने एक नया पैतरा आजमाया। उन्होंने पूर्व सी एम मनोहर जोशी और तत्कालीन उद्योग मंत्री रहे लीलाधर डाके से मुलाकात। बता दें, लीलाधर डाके और पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर जोशी बाला साहब ठाकरे के समय से नेता और शिवसेना बी जे पी गठबंधन में पहली सरकार में मनोहर जोशी जहां मुख्यमंत्री थे तो लीलाधर डाके उद्योग मंत्री रहे। मुंबई के फन रिपब्लिक सिनेमा के बगल के पास आग लग गई। इसका धुआं बहुत दूर से दिखाई दे रहा था। बिल्डिंग के बगल में से चित्रकूट में आग लगी थी। बताया जा रहा है कि ओपन ग्राउंड में बने सेट पर ही आग लगी। फिल्म की शूटिंग के लिए यहाँ स्टेज बनाया गया था, जिसका धुआं लोगों को काफी दूर से दिखाई दे रहा था। हालांकि राहत की बात यह रही कि किसी प्रकार के जान माल का नुकसान नहीं हुआ है। उधर महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले का बयान आया। पटोले ने कहा कि सोनिया गांधी के साथ गुरुवार को जो केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने बर्ताव किया, ये बी जे पी की संस्कृति को दर्शाता है। इसके अलावा उन्होंने महाराष्ट्र में मंत्रिमंडल विस्तार न होने पर भी तंज कसा। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र में सिर्फ दो लोगों की सरकार है, मंत्रिमंडल विस्तार नहीं हो रहा और राज्यपाल खामोश बैठे।
देखो, बी जे पी की जो संस्कृति है, जो कल आपने स्मृति ईरानी के माध्यम से आपने देखा है, एक त्याग मूर्ति जिसका सम्मान आज पूरे देश की जनता जिस सोनिया गांधी का करते हैं, जिनके नेतृत्व में यूपीए के दो बार सरकार आई है, लोगों ने उनके ऊपर विश्वास रखा है, उस नेतृत्व को जिस तरह से निचले लेवल पर जाकर बीजेपी ने अपनी संस्कृति का दर्शन दिखाया है, उसकी देश की महिलाएं तो क्या, देश की जनता भी उनको माफ़ नहीं करेगी।